नमस्कार, आरोग्य मंत्र में आपका बहुत बहुत स्वागत है और मैं हूं वनिता। दोस्तों, आरोग्य मंत्र के हर एपिसोड में हमारी कोशिश होती है कि हम आपकी सेहत से जुड़ी परेशानियों का हल ढूंढें और आपको बताएं, लेकिन साथ ही साथ हम ये भी चाहते हैं कि आपको आपकी सेहत के बारे में हम जानकारी दें, आपको एजुकेट करें कि हमारी सेहत में ऐसी कौन सी बातें हैं जिनका हमें ध्यान रखना ज़रूरी है, जिनमें ज़रा सी भी लापरवाही बरतने से हम बीमार पड़ सकते हैं। आज आरोग्य मंत्र में हम बात करेंगे Ojas Shakti के बारे में। इस टर्म को अक्सर आपने हमारे शो में सुना होगा, इसीलिए हमने सोचा कि आज आपको Ojas Shakti के बारे में और विस्तार से बताते हैं कि ये क्या होती है और अगर ये हमारी बॉडी में कम हो जाए तो उससे क्या-क्या हो सकता है और इसको बैलेंस रखने के लिए हमें क्या-क्या करना चाहिए। आज यही सब जानेंगे आरोग्य मंत्र में। लेकिन सबसे पहले आपको याद दिला देते हैं हमारा हेल्पलाइन नंबर, जिसके जरिए आप हमसे कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। नंबर है zero one two nine four zero four zero four zero four. ये एक हेल्पलाइन नंबर है, यानी इस पर कांटेक्ट करके आप अपने आप को जीवा के साथ फ्री में रजिस्टर करा सकते हैं, ताकि यहाँ के डॉक्टर्स आपको कांटेक्ट कर सके और आपकी समस्या जान सके और उसका हल बता सके। और आइए अब स्वागत करते हैं हमारे खास मेहमान का, जो हर बार की तरह आज भी हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं और आपके सवालों के जवाब भी देंगे और Ojas Shakti के बारे में आज हमसे अपनी नॉलेज शेयर करेंगे। आइए स्वागत करते हैं विश्व प्रसिद्ध आयुर्वेदाचार्य डॉक्टर प्रताप चौहान का। डॉक्टर साहब नमस्कार, बहुत बहुत स्वागत है आपका।
शुक्रिया जी।
Ojas Shakti हमने अक्सर आपसे सुना है इस शो में, होता क्या है Ojas Shakti?
जी। देखिए, Ojas Shakti या ojas जो हम कहते हैं, आमतौर पर बहुत बारी मैं कहता हूँ कि भाई ojas कम हो गया है, ojas को बढ़ाना है, तो आज थोड़ा सा इसके बारे में विस्तार से समझाएंगे। अगर बिल्कुल साधारण भाषा में समझना चाहें तो जो हमारी immunity पावर होती है, आमतौर पर जो हमारे शरीर में एक रोगों से लड़ने की शक्ति जो होती है, रोग प्रतिरोधक शक्ति उसको बोलते हैं, उसको हम आयुर्वेद में ojas के साथ जोड़ते हैं। लेकिन केवल इतने तक ही सीमित नहीं है हमारी Ojas Shakti जो है, ojas का कनेक्शन हमारे माइंड से भी है। यदि हमारा मानसिक जो है वो बल कम है तो वो भी जो है ojas की वजह से हो सकता है। तो ojas जो है वो हमारे मानसिक शक्ति को भी बढ़ाता है, हमारी शारीरिक शक्ति को भी बढ़ाता है। साथ में एक और शक्ति होती है जिसको हम कहते हैं आध्यात्मिक शक्ति, यानी कि हमारी जो स्पिरिचुअल अवेयरनेस की जो पावर है कि कितना हम स्पिरिचुअली अवेयर हैं, कितना हमें अपने बारे में, आत्मा के बारे में ज्ञान है, वो भी ojas की वजह से ही हम जो है कहीं ना कहीं उसको हम जोड़ते हैं ojas के साथ ही। क्योंकि अगर ojas कम होगा तो शरीर में अनेक प्रकार के रोग आएंगे, और रोग जब आएंगे तो आपका मन भी जो है कमज़ोर हो जाएगा। मन कमज़ोर हो जाएगा तो फिर आप आध्यात्मिक जो ज्ञान है उसको आप समझ नहीं पाएंगे, उसको हजम नहीं कर पाएंगे। क्योंकि ओज के साथ दो शक्तियां और हैं सूक्ष्म लेवल पर, एक प्राण और एक तेजस।
प्राण तो आप सभी समझते हैं कि जो सूक्ष्म लेवल पर हमें एक एक सेल में जो जीवन प्रदान करती है, जो प्राणवायु हमको, हम उसको कह सकते हैं प्राण शक्ति को। और दूसरी तेजस है। तेजस यानी कि सूक्ष्म लेवल पर जो अग्नि वाली शक्ति है। तो एक तरह से देखा जाए तो हम वात पित्त कफ की बात करते हैं तो प्राण जो है वो वात का सूक्ष्म बीज कह लीजिए उसको। तेजस जो है वो पित्त का सूक्ष्म बीज है। ojas जो है वो कफ का सूक्ष्म बीज है। लेकिन इसमें ojas का महत्व इसलिए ज़्यादा है क्योंकि प्राण और तेजस को भी ojas से ही एक तरह से शक्ति मिलती है। उसको सस्टेन करने के लिए अगर ojas नहीं रहेगा तो प्राण और तेजस भी नहीं रहेंगे। इसलिए केवल शारीरिक लेवल पर ही नहीं, मानसिक लेवल पर, सूक्ष्म लेवल पर, वात पित्त कफ के जो सूक्ष्म रूप हैं, प्राण तेजस ojas, उस लेवल पर भी ojas बहुत इंपॉर्टेंट है। और अगर आप ojas को अच्छा रखेंगे अपने शरीर के अंदर, अच्छी क्वालिटी का ojas अगर रहेगा तो आप स्वस्थ भी रहेंगे शारीरिक लेवल पर, मानसिक लेवल पर और आध्यात्मिक लेवल पर भी आप स्पिरिचुअली अवेयर रहेंगे। इसलिए इसको समझना बहुत ज़रूरी है।
बिल्कुल, और ojas को आप अच्छा कैसे रख सकते हैं वो भी हम डॉक्टर साहब से जानेंगे, लेकिन आज के पहले कॉलर हमारे साथ जुड़ गए हैं, उनसे बात करते हैं। हेलो, हेलो,
हेलो,
नमस्कार जी, स्वागत है आरोग्य मंत्र में आपका।
नमस्कार।
जी बताइए।
आ, मैं अपनी मदर के लिए बात कर रही हूँ, चाँद भाटिया के लिए।
जी। हम्म,
जी। हेलो।
बताइए, क्या आपका प्रश्न क्या है?
मम्मा जल्दी बोलो।
प्रश्न पूछिए।
हेलो।
हाँ जी, क्या प्रश्न है?
जी, उनको बेसिकली हाथ पैर काफी ठंडे रहते हैं और उसके अलावा इनको शटिका का पेन है, बैक पेन है और स्वेटिंग बहुत ज्यादा होती है।
जी। अच्छा।
एंड जैसे मौसम बदलता है तो ओवरऑल शरीर में ज्यादा दर्द रहता है।
अच्छा। जी जी। उम्र कितनी है अभी इनकी?
तो she is sixty seven.
Sixty seven. देखो, जो अभी आप बता रहे हैं लक्षण जो है, इसके अनुसार आप थोड़ा सा समझने की कोशिश करिए आयुर्वेद के अनुसार। एक तो एज है सिक्सटी सेवन, और फिर ये जो आपने बताया कि मौसम बदलने पर ये प्रॉब्लम होती है, कमजोरी रहती है, हाथ पैरों में दर्द रहता है, तो एक तरह से अगर इसको समझें तो बॉडी की जो immunity पावर है वो कमज़ोर है उनकी, जिसको कि हम आयुर्वेद में ojas बोलते हैं, ओज शक्ति बोलते हैं। तो ओज को बढ़ाने के लिए कुछ इसमें प्रयत्न करना चाहिए। डायबिटीज तो नहीं है इनको?
नहीं, डायबिटीज नहीं है।
डायबिटीज नहीं है। देखिए, एक तो इनको च्यवनप्राश रेगुलरली खिलाना शुरू करिए। च्यवनप्राश आप मंगा लीजिए जीवा से।
वो लेते हैं, हम लेते हैं च्यवनप्राश तो सालों से लेते हैं, पर ये प्रॉब्लम बहुत ज्यादा है इन द सेंस कि वो जैसे स्लीव सूट के अलावा अगर थोड़ा सा भी आर्म शॉर्ट हो तो उनको वहाँ हाथ में दर्द हो जाएगा, वहाँ पे ठंडा लगने लगेगा।
हाँ, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। जी जी। देखिए, मैं मैं जो समझाने की कोशिश कर रहा हूँ उसको थोड़ा समझिए कि जो immunity पावर है उनकी वो बढ़ानी पड़ेगी। एज तो है, एज को तो हम रिवर्स नहीं कर सकते हैं, एज तो और बढ़ेगी आगे आगे, तो हमें कोशिश ये करनी है कि इनकी Ojas Shakti बढ़ा करके, इनकी immunity पावर बढ़ा करके इनके रोगों को पहले कम से कम वहीं पर रोका जाए, मेंटेन किया जाए उसको, उसके बाद फिर उसको ठीक करने की बात करेंगे।
जी। हम्म।
तो इसमें एक तो जैसे आप च्यवनप्राश ऑलरेडी खाते हैं तो बहुत बढ़िया है, एक और इनके लिए नुस्खा आप बनाया करिए, सात आठ बादाम ले लीजिए और रात को भिगो दो, और उसके साथ दस बारह किशमिश, ये दोनों चीज़ें रात को पानी में भिगोइए।
हम्म। हम्म। हम्म।
सुबह जो है बादाम का छिलका उतार लीजिए और बादाम और किशमिश दोनों ये एक कप दूध के साथ इनको सुबह सुबह नाश्ते के टाइम दे दीजिए।
हम्म।
साथ में जो है, साथ में तिल के तेल की मालिश जो है रेगुलर करें बॉडी में, एवरीडे रोज तिल के तेल की मालिश करेंगी।
ये भी वो ले रही हैं सालों से। अच्छा।
और आयुर्वेदिक दवाई इनको कॉन्टिन्यूसली लेनी चाहिए, आयुर्वेदिक दवाई से इनको काफ़ी फ़ायदा होगा।
हाँ।
उसके बाद हमारे साथ फॉलो अप करते रहिए आप महीने के महीने, ताकि हम इनको और भी साथ में कुछ उपचार बता सकें। ठीक है जी?
तो हमें उम्मीद है कि डॉक्टर साहब ने जैसे बताया है उसे आप कंटिन्यू रखेंगी। दो तीन महीने सिर्फ दवाई लेने से नहीं होगा, जैसे कि डॉक्टर साहब ने बोला, इसको थोड़ा और आपको लंबे ड्यूरेशन के लिए कंटिन्यू करना होगा ताकि आप इससे भरपूर फायदा उठा सके। और यहाँ पर हमारे लिए वक्त एक ब्रेक का है, तो फिलहाल रुकेंगे एक छोटे से ब्रेक के लिए।
जी।
ब्रेक के उस पार आपके और सवालों के जवाब भी देंगे और Ojas Shakti के बारे में और ज़्यादा डिस्कशन करेंगे। हमारा हेल्पलाइन नंबर लगातार आपकी टीवी स्क्रीन पर फ्लैश कर रहा है जीरो वन टू नाइन चालीस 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 चार। हम जल्द लौटते हैं इस ब्रेक के बाद।